क्या राहुल गांधी अमेठी से चुनाव हार रहे हैं, उसके बावजूद अमेठी से ही चुनाव लड़ने जा रहे हैं? अगले पांच मिनट के वीडियो में कई आंकड़ों से आपको ये समझा देंगे कि राहुल गांधी की सीट और smriti irani की सीट अमेठी का जमीनी सर्वे क्या है। अमेठी में राहुल गांधी की क्या इतनी करारी हार होने वाली है जिसकी कल्पना congress कर तो रही है, लेकिन फिर भी एक जिद के कारण राहुल को अमेठी ही भेजना चाहती है। smriti irani ने पिछले पांच सालों में वहां पे अपना घर बनाया तो राहुल गांधी का चुनावी दौरा मात्र दो बार रहा। चुनाव हारने के बाद राहुल गांधी दो बार गए और चुनाव हारते ही राहुल गांधी का जो रिश्ता था वो अमेठी से लगभग खत्म हो गया। लेकिन इसकी पुरानी कहानी पर आए उसके पहले साल 2014 से शुरू करते हैं, जब smriti irani और राहुल गांधी वर्सेस की लड़ाई टीवी स्क्रीन पर आई और अमेठी की जनता का दिल कैसे वहां से बदलना शुरू हुआ। तो ये रहे आपके राहुल गांधी और ये रही smriti irani. कौन जीतेगा इस पर यह कमेंट आपको अभी बिल्कुल नहीं करना है, पूरी वीडियो देखिए, विश्लेषण हमारा जैसा भी आपको लगे आप उस आधार पे बताइए कि कौन जीत रहा है। अमेठी के लोगों के दिल में कौन रहने वाला है, ये कुछ फैक्ट साबित करेंगे, आपको उन फैक्ट्स को दिखाते हैं। आपको एक चीज समझाने की कोशिश करते हैं। ये साल 2000, ये जो आंकड़ा हमने लिखा हुआ अपने टीवी स्क्रीन पर, ये जो है 2014 का आंकड़ा है। साल 2014 चुनाव में राहुल को इतना मतलब ज्यादा वोट मिला कि smriti irani हर जगह पीछे रही। अमेठी में हुए साल 2014 के लोकसभा चुनाव में लोकसभा की पांच, विधानसभा की पांच सीटों पर smriti irani राहुल गांधी से पीछे रही और ये फैक्ट हमने वही लिखने की कोशिश की है। आप अगर देखिए ये विधानसभा चुनाव हुआ था और विधानसभा चुनाव से ही आपको हम समझाएंगे, विधानसभा चुनाव नहीं हुआ था, लोकसभा चुनाव में विधानसभा सीटों पे जो वोटिंग हुई थी उसमें कितना कौन आगे था ये बात समझिए। हर विधानसभा के आधार पे ही ये तय होता है कि आपको टोटल वोट कितने मिले। आप ये देखिए तिलोई लोकसभा सी, विधानसभा सीट की पहले बात करते हैं। जब smriti irani versus Rahul Gandhi versus Kumar Vishwas हुआ था अमेठी में, तब आपको समझाने की कोशिश करते हैं कि राहुल गांधी को उस चुनाव में सतहत्तर हजार दो सौ तिरपन वोट मिले थे। सतहत्तर हजार दो सौ तिरपन वोट मिले थे राहुल गांधी को तिलोई विधानसभा क्षेत्र में। और smriti irani को कितने मिले थे आप वो भी देखिए। smriti irani को मिले थे छियासठ हजार चार वोट, यानी ग्यारह हजार दो सौ उनचास वोट तिलोई की जनता ने smriti irani को कम पसंद किया। इसके बाद सलोन विधानसभा सीट पर देखिए आप, अट्ठासी हजार एक सौ ग्यारह वोट मिले राहुल गांधी को, जबकि मात्र पचपन हजार चौदह वोट मिले smriti irani को साल 2014 के लोकसभा चुनाव में। तिलोई विधानसभा की जनता ने इतने ही वोट किए, अंतर लगभग तैंतीस हजार कुछ था। अब यही आंकड़ा आप समझने की कोशिश करिए कि जगदीशपुर में क्या रहा होगा। तो जगदीशपुर को अगर आप समझने की कोशिश करेंगे तो जगदीशपुर में इक्यासी हजार दो सौ दस राहुल गांधी को वोट मिले थे, जबकि smriti irani को तिरसठ हजार एक सौ तिरानवे वोट मिले थे। वोटों का अंतर बाईस हजार तीन सौ चौरानवे था। अभी आपको पूरा खेल समझ में आएगा कि कैसे राहुल गांधी smriti irani के सामने पीछे होते चले गए और कैसे bjp ने उनकी जड़ खोद दी है। आप जाने को जाओ, कोई मना नहीं करेगा, बड़े पार्टी के नेता हो, आपको कोई मना नहीं करेगा, लेकिन ये सवाल जरूर amethi पूछ रही होगी कि rahul gandhi amethi में चुनाव हारने के लिए क्यों आ रहे हैं। वो इसलिए आ रहे हैं ताकि विधानसभा और लोकसभा चुनाव में ये मैसेज जाए पार्टियों को और जनता के बीच की congress यूपी का जनाधार नहीं छोड़ रही है। वो इसलिए amethi जा रहे हैं ताकि वो बता पाए भाई ये हमारी परंपरागत सीट है, amethi से rahul gandhi रिश्ता नहीं तोड़ सकते, हारने को भी तैयार है। ये राजनीतिक गणित क्यों और किस तरीके से आगे बढ़ी है, इसका सही जो आनंद आने वाला है amethi की जनता को वो अगले एक मिनट में आने वाला है। आप समझिए किस तरीके से वहां पे खेल हुआ। जो amethi विधानसभा सीट है, लोकसभा लोकसभा चुनाव में जो amethi विधानसभा सीट है वो उसके दिलचस्प आंकड़े हैं। और ये जो amethi है भाई, amethi तो दुनिया जानती है, कौन तिलोई जानता है, कौन जगदीशपुर जानता है, amethi दुनिया जानती है। तो अब amethi की बात करते हैं। साल 2014 में rahul gandhi को छिहत्तर हजार पाँच सौ उन्नीस वोट मिले और smriti irani को उनचास हजार पाँच सौ सड़सठ। अंतर देख लीजिए, सबसे ज्यादा अंतर है, छब्बीस हजार नौ सौ बावन वोट कम मिले smriti irani को। लेकिन कहते हैं कि जब आप पत्थर पे रस्सी को घिसते हैं तो एक दिन पत्थर में भी लकीरें पड़ जाती हैं। ये कहावत तो सबने सुनी। अब आपको वो करके दिखाते हैं, मतलब कैसे बदला वो हालात आपको दिखाते हैं। और वो हालात समझने के लिए आप समझिए कि अब बात करेंगे साल दो हज़ार, साल 2024 की बात करेंगे, साल 2019 की बात करेंगे। साल 2019 में किस तरीके से rahul gandhi से smriti irani इतनी आगे निकल गई कि वो एक भी विधानसभा में rahul gandhi से पीछे नहीं रहे। amethi इकलौती ऐसी विधानसभा सीट थी जहां 200 से या कुछ नंबर और थे जहां पर स्मृति rahul gandhi से पीछे रह गई और यहीं पर rahul gandhi के हार की नींव रखी जाती। तो सबसे पहले पांचों विधानसभा सीटों में से बात करते हैं, जिसमें से चार पर smriti irani को बहुत बढ़त मिली थी। तिलोई सीट पर राहुल का इक्यासी हजार एक सौ अट्ठाईस वोट मिले थे। ये आंकड़ा बहुत दिलचस्प है, इक्यासी हजार एक सौ अट्ठाईस वोट किसको मिले थे? rahul gandhi को। पहले लिख लेते हैं, इक्यासी हजार वोट मिले थे rahul gandhi को, इक्यासी हजार एक सौ अट्ठाईस। smriti irani को कितने मिले थे? ये रहे rahul gandhi भाई। अब आप पिछले विधानसभा चुनाव में आपने देखा, लोकसभा चुनाव में देखा कि राहुल से हर सीट पर स्मृति पीछे थे, लेकिन smriti irani को छियानवे हजार वोट मिले। किस सीट पर? ये पहले विधानसभा सीट की बात कर रहे हैं और तिलोई सीट, तिलोई सीट है ये। तिलोई की जनता ने smriti irani को भर भर के वोट दिया, जबकि smriti irani को लोकसभा चुनाव 2024 में इसी सीट की जनता ने नकार दिया था। rahul gandhi हर सीट पे लगभग पीछे हो गए। अब आपको समझाते हैं, smriti irani लगभग पंद्रह हजार एक सौ चौसठ वोटों से rahul gandhi से आगे निकल गई थी। किस पे? इस सीट पर, तिलोई पर। इसके बाद बात करते हैं सलोन सीट की। rahul gandhi को लगभग अट्ठासी हजार वोट मिले दोस्तों, अट्ठासी हजार वोट मिले सलोन की सीट पे rahul gandhi को अट्ठासी हजार वोट मिले।
अट्ठासी हजार वोट मिले। और स्मृति को कितने मिले? smriti irani को इसी सीट पे राहुल के अट्ठासी हजार वोट के बदले नब्बे हजार एक सौ पंचानवे वोट मिले, एक सौ पंचानवे वोट मिले। और सलोन की जनता ने भी bjp के कैंडिडेट smriti irani को हरी झंडी दिखा दी और राहुल गांधी यहां भी पीछे हो गए। जगदीशपुर सीट पर भी हाल कुछ ऐसा ही रहा। जगदीशपुर सीट पर राहुल गांधी को चौरासी हजार तिरसठ वोट मिले, जबकि smriti irani को एक लाख एक हजार नौ सौ सतहत्तर वोट मिले। दोस्तों कितने मिले? एक लाख एक हजार नौ सौ सतहत्तर वोट मिले। यानी राहुल गांधी यहां smriti irani से सत्रह हजार नौ सौ चौदह वोट से पिछड़ गए। गौरीगंज सीट पर राहुल को उन्यासी हजार तेरह वोट मिले, जबकि smriti irani को अट्ठानवे हजार नौ सौ छियासी वोट मिले, यानी वोट का अंतर उन्नीस हजार नौ सौ तिहत्तर रहा। amethi की सीट पर राहुल को अस्सी हजार तीन सौ अठहत्तर वोट मिले, जबकि smriti irani को अस्सी हजार एक सौ अड़तालीस वोट मिले। यहां थोड़ा सा आपको रोकना चाहेंगे, यहां थोड़ा सा इसलिए रोकना चाहेंगे दोस्तों कि amethi जो सीट है ना, जहां पे पूरी दुनिया में यह बात की जाती है कि amethi amethi amethi, राहुल गांधी को कितने वोट मिले यहाँ पे? यहाँ पे राहुल गांधी को मिले अस्सी हजार तीन सौ अठहत्तर। राहुल गांधी को यहाँ पर मिले अस्सी अस्सी हजार तीन सौ अठहत्तर, अस्सी हजार तीन सौ अठहत्तर, जबकि smriti irani को यहां पर अस्सी हजार एक सौ अड़तालीस वोट मिले। ये रहे। और जो फर्क था वोटों का वो कितना था? यही वो एक विधानसभा सीट है जहां smriti irani राहुल गांधी को पीछे 2019 के चुनाव में नहीं कर पाई। बाकी पांचों विधानसभा सीटों से राहुल गांधी को हरा दिया था और इस बार भी हार की यही उम्मीद है। राहुल गांधी राजनीतिक पंडे, मेरा खुद का सर्वे ये दावा करता है या बताता है कि राहुल गांधी की हार लगभग एक, एक लाख वोटों के आसपास की हो सकती है। यानी राहुल गांधी सिर्फ amethi सीट पर smriti irani से आगे रहे और बाकी सीटों पे पीछे हो गए। ये smriti irani की पांच साल की मेहनत का ही नतीजा था। यहां तक कि amethi से congress का वोट शेयर भी चौंतीस से गिर के चौदह प्रतिशत पहुंच गया। जाति की बात करें तो ब्राह्मण मतदाताओं का रुख यहां पर एकदम अलग हो जाता है। ब्राह्मण नेता मनोज पांडे के साथ बदल सकता है। इस सीट पर सबसे अधिक 26% दलितों में अधिकांश bjp के लाभार्थी वोट बैंक का हिस्सा बन चुके हैं। तो 18% ब्राह्मणों के साथ 11% क्षत्रिय भी नए समीकरण बनाएंगे। amethi संसदीय सीट के अंतर्गत गौरीगंज से तीन बार के सपा विधायक राकेश प्रताप सिंह भी सपा के बागी हो चुके हैं और bjp को फायदा मिलने की उम्मीद है। यहां congress के सबसे मजबूत लगभग 20% मुस्लिम ही हैं जो उनके साथ जुड़ते हुए दिखाई दे रहे हैं। यहां की पांच में से तीन विधानसभा सीटों पर पहले से ही bjp का कब्जा है। लोकसभा चुनाव में smriti irani बहुत बड़े अंतरों से राहुल गांधी को चुनाव हराने जा रही हैं। अब समझ में ये नहीं आता कि हार के साफ आंकड़ों को देखने के बावजूद राहुल गांधी amethi क्यों जा रहे हैं। इस सवाल का जवाब amethi के लोग बताएंगे। amethi का अगला सांसद कौन है, आपके कमेंट का इंतजार है। नमस्कार।